दिख रही है आईटी सेक्टर में भी और आउट परफॉर्मेंस इस वक्त बाजार में Nifty IT इंडेक्स को एक बार टीवी स्क्रीन पर लेकर आए, करीब 300 अंकों की बढ़त यहाँ पर, और ये सेक्टर है जो कि लीड कर रहा है। इससे जुड़े स्टॉक्स भी अगर आप देखेंगे HCL technologies, Nazara technologies, mid cap plays हो चाहे हैवी वेट्स हो, IT sector, persistent system, Coforge, Mphasis में अच्छी खासी मजबूती। कुछ परसिस्टेंट परसिस्टेंटली आपका फेवरेट रहा है, लेकिन आईटी सेक्टर में इस वक्त की तेजी कैसे देख रहे हैं? कोई स्टॉक पिकिंग अगर करना चाहेंगे?
Uh, जी हाँ, परसिस्टेंट बिल्कुल परसिस्टेंटली हमारा फेवरेट रहा है and then you know for a good reason stock में अच्छे खासे रिटर्न्स भी देखे गए। लेकिन मैं कह सकता हूँ देखिए आज का जो आईटी का मूव है that is actually you know Nasdaq driven. कल मार्केट्स ऊपर जा रहे थे, मार्केट्स को एक्चुअली होल्ड बैक करने के लिए जो सेक्टर यू नो कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा था रादर, या जो होल्ड बैक कर रहा था वो था आईटी सेक्टर। आज हमने यू नो और रादर कल रात को हमने नैस्डैक में अच्छा खासा यू नो जंप आते हुए देखा है, तो उसका एक रब ऑफ इफेक्ट मिल रहा है। बट मेरे हिसाब से यहाँ पे अगर आप एंट्री करना चाहें तो HCL Tech ये एक स्टॉक है जो आपके रेडार पे होना चाहिए। मीडियम टर्म के हिसाब से भी देखें तो अच्छा खासा सेटअप है और नियर टर्म के हिसाब से भी देखें तो स्टॉक में एक बेस बन के एक यू नो अपमूव शुरू हुआ है। सो मेरे, uh, मेरे हिसाब से यहाँ पे अगर आप एक एंट्री लेना चाहें तो 1135 के जो जोन्स हैं ये आपके लिए as a first target act करेंगे। 1165 आपका सेकंड टारगेट रहेगा। फ्रेश एंट्री के लिए 1070 ये आपके लिए as a stop loss act करेंगे। So from the IT space HCL Tech will be on my radar, लेकिन ये एक ऐसा सेक्टर है जहां पे मैं प्रॉफिट्स जो हैं ये लेते चलूंगा। I will not wait for you know too big profits. जहां जहां मुझे बाउट्स मिलेंगे, जहां जहां मेरा प्रॉफिट होता रहेगा, मैं बुक करते चलूंगा।
ठीक है, ऑल राइट। तो ठीक है, ग्रोथ स्टॉक्स पर तो आपको एक नज़र रखनी होगी। नैस्डैक तो खैर रिबाउंड, कई बार रिबाउंड के मौके और भी मिले हैं, लेकिन आज की ये तेज़ी ओवरसोल्ड जोन से निकले हुए, जेपी मॉर्गन का एक नोट भी है, नैस्डैक का रिबाउंड है, सारे कॉम्बिनेशन इकट्ठे दिखते हुए आपको दिख रहे हैं। इंश्योरेंस पर भी आप नजर रखें, लेकिन थोड़ी से गेंस तो इरोड हुए हैं। जिस बात जिन लेवल्स पर बैंक निफ्टी खुला था चालीस हजार के ऊपर, वहां से अब करेक्ट होकर अब इसकी तेजी अब लगभग अस्सी नब्बे पॉइंट्स की रह गई है। लेकिन अब भी स्ट्रेंथ कहाँ दिख रही है? तो अल्ट्राटेक सीमेंट लास्ट पांच कुछ मिनटों में जो तेज हुए काउंटर में, एम एन एम यहाँ पर एक उनके ईवी बिजनेस के लिए वो फंड रेजिंग की बात कर रहे हैं, वो एक न्यूज़ का ट्रिगर है। बजाज फाइनेंस अभी अजय भी डिस्कस कर रहे थे इसे, और एल एंड टी जो लगातार तेजी बनी हुई है जिस स्टॉक में। दूसरे जो स्टॉक्स तेज दिख रहे हैं आपको आयशर मोटर, इंडसइंड बैंक और ग्रासिम जैसे स्टॉक्स दिखाई दे रहे हैं।
सत्रह सौ पे आ गया है। संतोष, जरा कोटक बैंक को चेक करिए। लास्ट तीन चार दिन में जब बाजार में तेजी आई तो इसने आउट परफॉर्म किया है, बट ओवरऑल स्कीम ऑफ थिंग्स में वही सत्रह सौ में बैठा हुआ है। क्या इसका समय आ सकता है? ये देखिए आज डेज हाई की तरफ कोटक बैंक पैंतीस रुपए ऊपर।
यस, कोटक बैंक की बात करें तो पिछले दो साल से इसका यही बेस रहा है सोलह सौ से सोलह सौ पचास के जोन से, और वहीं से फिर से हमको एक बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। तो ये हम मान सकते हैं कि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन से बाउंस बैक कर रहा है, तो और रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी फेवरेबल है एज ए इन्वेस्टर और ट्रेडर्स के लिए भी। हालांकि इसमें थोड़ा सा मोमेंटम स्लो रहता है, ऊपर में या अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर निकला है। जो इमीडिएट टारगेट मुझे नजर आ रहा है सत्रह सौ चालीस का, वहां तक मुझे लगता है ये जा सकता है। सत्रह सौ चालीस अगर क्रॉस करने में कामयाब रहता है तो फिर एक शॉर्ट कवरिंग रैली देखने को मिल सकती है जो स्टॉक को अठारह सौ रुपये तक लेके जा सकती है।